आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार मुख्यमंत्री योगी आदत्यनाथ आज मतुरा के दोरे पर रहे और उन्होंने श्री कृष्ण जन इस्थान पहुचकर दर्शन और पूजा भी की इसके बाद सीम योगी आदत्यनाथ मतुरा में प्रबुद्ध जन सम्मेलन को सम्वोधित भी किया यहां सीम योगी ने चिले की 210 विकास योजनाओं का लोकारपड और शिलान्याज भी किया है सीम योगी आदत्यनाथ ने मतुरा में 822.4 करोड की 210 विकास योजनाओं का शिलान्याज और उद्धाटन किया फिर प्रबुद्ध जन सम्मेलन को सम्वोधित करते हुए सीम योगी आदत्यनाथ ने कहा कि प्रदेश में विकास योजनाओं पर बिना किसी भेद भाव लगातार काम हो रहे हैं उन्होंने आगे कहा कि हमारी सरकार ने व्रंदवन का विकास किया पूर्व की सरकारों ने इस शेत्र के विकास के लिए कुछ भी नहीं किया कहा कि हमने नगर निगम बनाया ब्रज दीर्थ विकास परिशत का गठन किया और चुनाओं में ब्रज भूनी ने साबित भी किया कि वह अन्याय के खिलाफ खड़ा है CM योगी आदित्यनाथ ने कहा कि ब्रज के लोगों के लिए और यहां आने वाले परियाटकों के लिए हम Elevated Road और Ropeway बना रहे हैं Traffic Management के लिए हम Integrated Traffic Management System बना रहे हैं बाजपा की सरकार में प्रदानमंत्री आवास योजना का लाब गरीबों को मिल रहा है रहडी विवसाय को हमने विवस्थित किया है जल्द और भी विवस्था हो रही है CM योगी ने लोगों को भरोसा दिलाया कि यमुना मैया निर्मल हूंगी नमामी गंगे योजना में नाले टेप किये गए हैं जिससे यमुना में गंदा पानी नहीं जाएगा इसके लिए हमने भी सभी विभागों को निर्देश दिये हैं डबल इंजन की सरकार में तीसरा इंजन निकाय बोर्ड का भी वो तब और भी जादा प्रगती होगी गौर तलब है कि CM योगी के दोरे को नगर निकाय चुनाओं को लेकर एहमाना जा रहा है प्रगती वर्ग सम्मेलन के जरिये CM योगी आदित्यना शहरी निकायों के बड़े वर्ग को टार्गेट कर रहे हैं पर निकाय चुनाओं की अधिसूचना आज चारी नहीं हो पाई है खास रिपोर्ट में बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार